दोस्तो अक्सर ये मजाक हम सबने तो सुनाई होगा कि एक फॉन लेने के लिए अपना एक किड्नी बेच दो आईफोन आ जाएगा लेकिन कुछ महिने बाद इंफेक्शन हो गया बचीवी किड्नी में भी दिक्कत आने लगी और पूरे जिन्दगी के लिए उन्हें अपने बेड़ परी रहना पड़ा दोस्तो इस घटना से हमें यासिक मिलती है कि किसी चीज का इतना नसा नहीं होना चाहिए कि वो नसा ही हमें ले डूवे